तो हेलो फ्रेंड, आप सभी का स्वागत करता हूं आपके अपने चैनल total_science 2m में। तो चलिए आज आप सभी के बीच त्रिकोणमिति के 50 objective को लाए हैं जो 2025 के एग्जाम में इस वीडियो से काफ़ी सहायता मिलेगा, ठीक है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं, एकदम बेसिक से आपको बताएंगे और सारा objective इससे बाहर नहीं रहेगा, ठीक है। चलिए पहले महत्वपूर्ण जो इम्पोर्टेंट पॉइंट होगा त्रिकोणमिति का, जो फॉर्मूला होगा उसको बता देते हैं, उसके बाद आपको क्वेश्चन की ओर लेके चलेंगे, ठीक है। तो ये वीडियो आपको शुरू से अंत तक देखना है। अगर 2025 में जितने भी स्टूडेंट दे रहे हैं मैट्रिक का एग्जाम, उन सभी के लिए वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। समकोण त्रिभुज में समकोण के सामने की त्रिभुज भुजा को क्या कहते हैं, जो 90 डिग्री का, यहाँ पे देखिए कि समकोण त्रिभुज जो होता है बाबू, तो आपको पता है जहाँ पे 90 डिग्री का कोण बनाता है, इसके सामने वाली जो भुजा होती है ये क्या होती है, कर्ण होता है। ये क्या होता है बाबू, तो ये कर्ण होता है, आपको पता है। सबसे बड़ी भुजा होती है, ठीक है, सबसे बड़ी भुजा कर्ण होती है। और समकोण त्रिभुज है न्यून कोण के सामने, ठीक है, न्यून कोण के सामने जो होता है ये क्या होता है, लंब होता है। और समकोण त्रिभुज न्यून कोण में बनाने वाली जो छोटी भुजा होती है वो आधार आपको पता होगा। देखिए ये कर्ण होता है, ये लंब होता है और ये नीचे वाला आधार होता है, लिखा हुआ है। तो हम लोग जानते हैं कि P square plus B square बराबर क्या होता है, एच स्क्वायर। यानी अगर आपसे पूछेगा कि एच बराबर क्या होता है तो रूट अंडर पी का स्क्वायर यानी लंब का स्क्वायर प्लस आधार का स्क्वायर। पी बराबर पूछेगा तो root under H square minus B square, ठीक है। बी बराबर पूछेगा, ये सभी याद रखना है। चलिए साइन का साइन लिखना है, कॉसाइन का कॉस होता है, टेगेंट का टेन होता है और कोडेंट का कॉट होता है, सेकेंड का सेक होता है और कोसेंट का कॉसेक होता है, ये सभी याद रखना है। चलिए साइन थीटा बराबर क्या होता है, तो आपको पता होना चाहिए कि पी बटा एच होता है, कॉस थीटा बराबर बी बटा एच होता है, टेन थीटा बराबर पी बटा बी होता है, ठीक है। तो देखिए एक फॉर्मूला, एक ट्रिक आपको बता रहे हैं साथी कि याद रखिएगा, पंडित भोला प्रसाद हरी हरी बोल, ठीक है। पंडित भोला प्रसाद, पी से पंडित, एक मिनट क्या हुआ जी, पी से पंडित, बी से भोला, पी से प्रसाद, पंडित भोला प्रसाद, एच से हरी, हरी बोल। पहले अंश में चलना है, उसके बाद हर में चलना है। और साइन का अगर पी बटा एच है तो फिर टेन का क्या हो जाएगा, यहाँ पे सेक के क्या हो जाएगा, मतलब साइन का जब पी बटा एच है बाबू तो कॉसेक का क्या हो जाएगा, इसका उल्टा हो जाएगा, कॉसेक का हो जाएगा एच बटा पी। कॉस का बी बटा एच है तो सेक का क्या हो जाएगा, एच बटा बी हो जाएगा, बस इसका उल्टा कर देना है, ठीक है। टेन का पी बटा बी है तो कॉट का क्या हो जाएगा, बी बटा पी हो जाएगा, ठीक है साथी। तो चलिए ये सभी याद कर लेना है।
इसी प्रकार यहाँ पे भी फॉर्मूला है कि sine square theta plus cos square theta one होता है, sec square theta minus tan square one होता है, cosec minus cosec square theta minus cot square one होता है, साइन इंटू कॉसेक वन होता है, cos theta into sec into one होता है, tan theta into cot theta बराबर वन होता है, साइन स्क्वायर, ये सभी निकालना है, फॉर्मूला है, ठीक है, याद कर लेना है, ठीक है। देख लीजिए साइन थीटा को वन बटा कॉसेक लिख सकते हैं, कॉसेक थीटा को वन बटा साइन लिख सकते हैं, टेन को वन बटा कॉट लिखते हैं, कॉट को वन बटा टेन लिखते हैं। चलिए अब हम आते हैं इसके objective की ओर, और पहला objective देखिए, अभी हम कुछ देर पहले ही फार्मूला की बात कर रहे थे, ठीक है। तो फार्मूला जितने भी स्टूडेंट होंगे वो रोक करके objective को, ठीक है, फार्मूला को याद कर लेंगे। पहला क्वेश्चन आप सभी के सामने है कि वन प्लस टेन स्क्वायर जो थीटा होता है ये किसके बराबर होता है, यानी ये फॉर्मूला किसका होता है, सिंपल सा आप बताइए। वन प्लस टेन स्क्वायर थीटा ये किसका फॉर्मूला होता है, सेक स्क्वायर थीटा का, कॉसेक स्क्वायर थीटा का, साइन स्क्वायर थीटा का या सेक थीटा का। तो देखिए वन प्लस टेन स्क्वायर जो थीटा होता है ये होता है सेक स्क्वायर थीटा, यहाँ पे बिल्कुल ही ऑप्शन नंबर ए हो जाएगा, ठीक है। क्योंकि जानते हैं tan square theta minus sec square theta बराबर वन होता है, तो हमसे पूछा है वन प्लस, तो देखो टेन कोई प्लस में है उधर जाएगा तो यहाँ पर से बताइए बाबू सेक को उधर भेजा है और प-, इधर क्या किया, माइनस को इधर कर दिया है वन को, ठीक है। यहाँ से क्या हो जाएगा वन प्लस, देखिए यहाँ से हमसे पूछा है सेक, सेक को यहीं रखते हैं, ठीक है। तो यहाँ से वन आइए जाएगा तो माइनस टेन स्क्वायर हो जाएगा, ठीक है, ठीक है। तो यहाँ से माइनस बच गया था, माइनस कॉमन लेंगे बाबू तो यहाँ से अंदर वाला चिन्ह बदल जाएगा, माइनस से माइनस कटेगा, यानी सेक स्क्वायर थीटा क्या हो जाएगा one plus tan square theta, option number A. चलिए दूसरा नंबर क्वेश्चन है one plus cot square theta का मान क्या होता है। तो ये सब फॉर्मूला होता है, ठीक है, याद रखिएगा। वन प्लस कॉट स्क्वायर जो थीटा होता है ये कॉसेक स्क्वायर थीटा का होता है, यानी ऑप्शन नंबर बी यहाँ पे बिल्कुल ही सही आंसर होगा। चलिए एकदम आपको जुड़ जाना है और आंसर देते रहना। चलिए तीसरा नंबर क्वेश्चन है कॉस पाई बाई थ्री का मान क्या होगा। तो देखिए पाई का जो मान होता है वो कितना होता है, 180 डिग्री होता है। तो बताइए कॉस 180 बटा तीन है तो तीन से काटिए, तीन छः अठारह है कि नहीं। तो कॉस 60 का मान आपसे पूछा है, है कि नहीं। तो बताइए कॉस 60 का मान कितना होगा जी, क एक मिनट, कॉस साठ का मान क्या होगा जी, कहाँ गया, हम्म कॉस साठ का मान एक बटा दो होता है, एक बटा तीन होता है, रूट थ्री बाई टू होगा या रूट थ्री होगा। तो आप सभी को पता है कि इस कॉस साठ का मान एक बटा दो होता है, ठीक है, एक बटा दो यहाँ पे बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा जितने भी स्टूडेंट लगा रहे हैं। चलिए देखिए ये क्वेश्चन पूछा हुआ है, प्रीवियस है, चार नंबर क्वेश्चन है कि वन बाई रूट थ्री ये किसके बराबर होता है। वन बाई रूट थ्री जो होता है ये टेन साठ का मान होता है, कॉस पैंतालीस का मान होता है, साइन तीस का या टेन तीस का। तो देखिए साथी, टेन अगर साठ का मान बोलेगा तो आपको पता होगा कि रूट थ्री होता है, तो ये होगा नहीं। कॉस पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो होता है, कितना होता है, एक बटा रूट दो होता है टेन किसका, कॉस पैंतालीस का मान, तो ये भी होगा नहीं। साइन तीस का मान एक बटा दो होता है, ये भी नहीं होगा। टेन तीस का मान एक बटा क्या होता है, रूट थ्री होता है, यानी ऑप्शन नंबर डी यहाँ पे बिल्कुल ही सही आंसर हो जाएगा। चलिए फाइव नंबर क्वेश्चन है, ये भी एग्जाम में पूछा हुआ क्वेश्चन है 2016 में, 17 में, ठीक है, और भी बहुत बार पूछा है। Sec square minus one, sec square theta minus one क्या होता है, चलिए बाबू बताइए जल्दी से। तो आपको ये भी फॉर्मूला है तो ये आपको याद कर लेना है, ठीक है। ये किसका होता है, सेक स्क्वायर माइनस जो होता है बाबू, ये किसका फॉर्मूला होता है, कॉसेक स्क्वायर थीटा का, साइन स्क्वायर थीटा का, टेन स्क्वायर थीटा का या कॉट स्क्वायर थीटा का। तो देखिए बाबू फॉर्मूला क्या होता है, एक मिनट बार बार कट जा रहा है जी। देखिए सेक स्क्वायर माइनस वन का मान, ठीक है, तो अब हम जानते हैं sec square theta minus tan square theta बराबर वन होता है, है कि नहीं। तो यहाँ पर बताइए, तो sec square theta E one plus में इधर आएगा माइनस में हो जाएगा, और ये माइनस में टेन है बराबर के इस साइड जाएगा टेन स्क्वायर हो जाएगा, यानी ये किसका मान होता है, तो टेन स्क्वायर थीटा का मान होता है, यानी ऑप्शन नंबर सी, ठीक है, समझ में आ रही है। चलिए अगला प्रश्न आप सभी के सामने है, आप सभी लोग आंसर दीजिएगा सिक्स नंबर कि sine pi by four minus cos pi by four का मान क्या होगा। अभी कुछ देर पहले ही बताए थे कि साइन पाई पाई का मान रहेगा तो 180 पाई के जगह पे रखना, नीचे चार है चार दे देते हैं, माइनस कॉस पाई का मान 180 और नीचे क्या है चार है तो चार, चार चक सोलह बचा दो, चार पच्चीस बीस, यानी साइन पैंतालीस का मान और कॉस पैंतालीस का मान। तो बताइए साइन पैंतालीस का मान एक बटा कितना होता है, साइन पैंतालीस का मान बताइए, साइन पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो और बीच में माइनस है माइनस, और कॉस पैंतालीस का मान कितना होता है एक बटा रूट दो ये होता है। तो नीचे में रूट दो और रूट दो, तो एलसीएम भी रूट दो होगा, होगा ना जी।
तो इससे इसे कट जाएगा तो बचेगा वन, वन में से वन जाएगा तो जीरो, और जीरो बटा दो क्या हो जाएगा, जीरो ही होगा, यानी ऑप्शन नंबर कहाँ है, zero. Option number B is the right answer. ठीक है, समझ में आया। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर आगे बढ़ते हैं और सेवन नंबर प्रश्न है कि वन बाई रूट थ्री ये किसका मान होता है, जल्दी से बताइएगा। वन बाई रूट थ्री जो मान होता है ये किसका मान होगा? तो देखिए बाबू, साइन पाई बाई थ्री यानी 180 को तीन से भाग देना है, यानी तीन छः अठारह। साइन साठ का मान कितना होता है? ये नहीं होगा, साइन साठ का मान होता है रूट थ्री बाई टू। यहाँ पर से ये भी नहीं होगा। टेन, यहाँ पे देखिए टेन पाई यानी छोतिया अठारह, छोतिया अठारह यानी टेन तीस का जो मान होता है वो कितना होता है? तो वन बाई रूट थ्री यहाँ पे बिल्कुल ही ऑप्शन नंबर सी सही उत्तर होगा। ठीक है, चलिए अगला प्रश्न है, एट नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से रूट दो किसके बराबर होता है, यानी रूट दो जो मान होता है ये किसका मान होता है? टेन साठ का मान कितना होता है, पहले हम देखते हैं शुरू में, तो टेन साठ जो मान होता है ये रूट थ्री होता है, ये होगा नहीं। कॉस पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो होता है, ये होगा नहीं। साइन तीस का मान कितना होता है, साइन तीस का मान एक बटा दो होता है, ये होगा नहीं। तो वन बटा यहाँ पे क्या हो जाएगा बाबू, साइन पैंतालीस का मान कितना होता है वन बाई रूट टू और ऊपर में वन है, तो यहाँ से ये एक के साथ जाके गुना होगा तो रूट दो बटा एक हो जाएगा, यानी ये रूट दो हो जाएगा। तो साइन वन बटा क्या हो जाएगा मान, वन बटा साइन पैंतालीस के बराबर, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, चलिए नाइन नंबर प्रश्न है कि nine sec square theta minus nine tan square theta किसके बराबर होता है, इसका मान क्या होगा साथी? तो देखिए ये दोनों में कॉमन क्या मिल रहा है, नाइन मिल रहा है। अब क्या बच रहा है, तो sec square theta minus tan square theta. जब कॉमन हो गया बाबू तो बचेगा sec square theta minus tan square. नौ को लिख देते हैं और ये होता है sec square theta minus tan square theta one होता है, तो नौ को एक के साथ गुना करेंगे तो नौ ही आएगा, यानी ऑप्शन नंबर बी। ठीक है, ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा सही उत्तर। चलिए दस नंबर प्रश्न है कि one plus cot square A बटा one plus tan square A किसके बराबर होता है? चलिए बताइए तो one plus cot square A और बटा one plus tan square A किसके बराबर होता है? तो देखिए बाबू, one plus cot square A होता है, याद रखिएगा ये cosec square, cosec square A, ठीक है, कॉसेक स्क्वायर ए बटा वन प्लस टेन किसका होता है, सेक स्क्वायर ए। ठीक है, तो बताइए कॉसेक को वन बटा साइन स्क्वायर ए कर सकते हैं और बटा सेक को वन बटा कॉस स्क्वायर ए कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकते हैं। तो बताइए ये जाएगा ऊपर और ये आएगा नीचे, तो यहाँ से कॉस स्क्वायर बटा साइन स्क्वायर क्या होगा, कॉस स्क्वायर बटा साइन, ये कॉस एक के साथ गुना होगा और ये एक इसके साथ गुना होगा, तो नीचे वाला ऊपर जाएगा तो कॉस स्क्वायर हो जाएगा कॉस स्क्वायर बटा साइन स्क्वायर, ये क्या होगा बताइए जी, क्या हो जाएगा, तो कॉट स्क्वायर ए होगा, कॉस बटा साइन कॉट स्क्वायर ए हो जाएगी, यानी ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा यहाँ पे cot square A, option number C. ठीक है, समझ में आ रही है। चलिए आगे बढ़ जाते हैं, एक मिनट। चलिए ग्यारह नंबर प्रश्न है, यदि रूट दो कॉस थीटा बराबर वन तो जीरो यानी थीटा का मान आपको बताना है। तो देखिए यहाँ पे रूट टू कॉस थीटा या जीरो जो भी हो बराबर वन है। तो देखिए हम यहीं पे रखते हैं कॉस थीटा वन और बटा ये दो गुना में है, इधर आएगा भाग में हो जाएगा, यानी कॉस थीटा बराबर वन बाई टू। तो बताइए कॉस कितना का मान वन बाई टू होता है, चलिए जल्दी से बताइएगा। तो कॉस थीटा बराबर वन बाई टू कॉस कितना का मान होता है मेरे साथी, कॉस पैंतालीस का मान होता है, है कि नहीं। तो कॉस से कॉस कटेगा यानी थीटा बराबर पैंतालीस degree, option number B is the right answer, option number, option number B यहाँ पे बिल्कुल ही सही उत्तर। चलिए बारह नंबर है बाबू, यदि रूट तीन सेक थीटा बराबर दो है तो थीटा का मान उसी प्रकार करना है, रूट थ्री सेक थीटा बराबर दो है तो सेक थीटा बराबर क्या हो जाएगा, रूट सॉरी दो बटा ये गुना में इधर आएगा भाग में, रूट दो बाई रूट थ्री, तो सेक कितना का मान दो बटा रूट तीन होता है, तो सेक तीस का मान होता है, सेक तीस का, सेक से तीस सेक कटेगा यानी तीस, ऑप्शन नंबर बी, थीटा बराबर तीस है ना बचेगा जी, तो ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा। ठीक है, चलिए तेरह नंबर प्रश्न है कि सेक स्क्वायर ए बटा one plus cot square A बराबर क्या होता है। चलिए बताने का प्रयास कीजिए साथी, और यहाँ पे हम कहेंगे कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चलकर खुद समंदर भी आएगा, और थक कर ना बैठे मेरे मंजिल के मुसाफिर, क्योंकि मंजिल भी मिलेगी और मिलने का मज़ा भी आएगा। ठीक है, तो मेहनत कीजिए 2025 में और अपने माता पिता के, ठीक है, नाम को रोशन कीजिए। तो देखिए सेक स्क्वायर ए बटा वन प्लस कॉट, देखिए लिखने में थोड़ा सा दिक्कत हो रहा है इसीलिए हम यहाँ पे आपको समझा नहीं पा रहा। स्क्वायर ए बटा one plus cot square A क्या होगा। तो देखिए बाबू सेक को हम एक मिनट क्या हो रहा है जी, वन बटा कॉस स्क्वायर ए लिख सकते हैं, बिल्कुल लिख सकते हैं, बटा वन प्लस कॉट को कॉस स्क्वायर ए बटा साइन स्क्वायर ए कर सकते हैं, बिल्कुल कर सकेंगे। नीचे कुछ नहीं थे, यहाँ पे एक है। इसका एलसीएम क्या होगा, साइन स्क्वायर एक और साइन स्क्वायर का एलसीएम साइन स्क्वायर ए ही होगा, ठीक है। और यहाँ से एक से गुना करेंगे यानी साइन स्क्वायर ही ए होगा, प्लस साइन से साइन कटेगा कॉस स्क्वायर ए होगा, यानी यहाँ से बचेगा क्या चीज़, यहाँ देखिए ये तो वन बटा कॉस स्क्वायर ए रहेगा ही, और यहाँ पर से वो साइन स्क्वायर और प्लस कॉस स्क्वायर ए बराबर वन होता है, वन, और नीचे क्या है साइन स्क्वायर ए है। बताइए ये ऊपर जाएगा एक एक के साथ और ये नीचे आएगा इस, इसके साथ गुना होगा, तो बताइए साइन स्क्वायर ए और ये हो जाएगा कॉस स्क्वायर ए, ठीक है, पता होगा। तो साइन बटा कॉस टेन हो जाएगा, स्क्वायर है तो स्क्वायर, यानी ऑप्शन नंबर कहाँ है जी, टेन वाला जो है यहाँ पे ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा सही उत्तर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट प्रश्न की ओर आगे प्रस्थान करेंगे। चौदह नंबर प्रश्न है, देखिए minus nine sec square theta plus nine tan square theta का मान क्या होगा साथी बताइए। और देखिए ये पहले दोनों में से इसके पहले, लेकिन इस बार माइनस दिया है, तो अगर माइनस हम नाइन कॉमन लेंगे साथी तो सेक स्क्वायर थीटा, और जब माइनस हम कॉमन लेते हैं तो अंदर वाला जो चिन्ह होता है वो माइनस प्लस का माइनस हो जाएगा, ठीक है, टेन स्क्वायर थीटा। तो बताइए माइनस नाइन और इसका मान तो वन होता है, तो माइनस नाइन इसका सही उत्तर होगा, ऑप्शन नंबर बी, ठीक है साथी। चलिए पंद्रह नंबर प्रश्न है, आपको पता होगा कि टेन स्क्वायर छत्तीस डिग्री बटा कॉस स्क्वायर चौवन डिग्री का जो मान होता है बाबू, वो मान तो यहाँ पे एक ही होगा, लेकिन चेंज कैसे किया जाता है। तो देखिए टेन स्क्वायर नाइन्टी माइनस, ठीक है, नाइन्टी माइनस चौवन करेंगे तो कितना होगा, और उसके बाद यहाँ पे कॉट स्क्वायर चौवन, तो यहाँ पर से टेन नाइन्टी माइनस कॉट यहाँ पर से चौवन होगा और बटा कॉट चौवन कटेगा तो एक हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। चलिए सोलह नंबर है, यदि टेन थीटा बराबर रूट थ्री तो थीटा का मान क्या होगा, तो टेन थीटा बराबर टेन कितना का मान होता है बाबू, रूट थ्री, तो आपको पता होगा ये होता है टेन साठ डिग्री, टेन से टेन कटेगा यानी थीटा बराबर साठ degree, option number option number D साठ, option number D is the right answer. चलिए सत्रह नंबर प्रश्न है, कॉस साठ डिग्री प्लस वन और बटा कॉस साठ डिग्री माइनस वन। तो देखिए कॉस साठ का जो मान होता है एक बटा दो होता है, प्लस वन है प्लस दे दे, नीचे कुछ नहीं एक, इसका भी मान एक बटा दो और माइनस वन बाई टू। बताइएगा ये इसका एलसीएम दो होगा, एक और दो का, दो से कटेगा एक और प्लस दो, और नीचे यहाँ पे भी एलसीएम दो होगा, तो यहाँ से एक माइनस दो, तो बताइए तीन बटा दो और यहाँ से माइनस एक बटा दो, माइनस एक बटा दो, माइनस एक है, ठीक है, माइनस एक बटा दो, दो से दो कटेगा, यानी माइनस तीन ऑप्शन नंबर सही हो जाएगा। जितने भी स्टूडेंट ऑप्शन नंबर बी लगा रहे हैं माइनस तीन इज़ द राइट आंसर. सही ढंग से यहाँ पे लिख नहीं पा रहे हैं, ठीक है, लिखने में दिक्कत हो रहा है, ऑप्शन नंबर बी होगा, आप लोग बना के देखें। चलिए अठारह नंबर क्वेश्चन है, टेन ए बराबर क्या होता है, फॉर्मूला होता है, है कि नहीं, कॉट नाइन्टी माइनस थीटा, एक थीटा की जगह पे ए है, एंगल ए है, यानी कॉट नाइन्टी माइनस ए। चलिए उन्नीस नंबर क्वेश्चन है, यदि साइन ए बराबर तीन बटा चार है तो कॉस ए का मान क्या होगा, आप ही लोग बताइए, है कि नहीं। देखिए बाबू, तो साइन ए बराबर तीन बटा चार दिया है, तो साइन थीटा बराबर पी बटा एच होता है। पहले बी निकालेंगे तो बी बराबर होता है H square minus P square, तो एच कितना है चार का स्क्वायर माइनस पी कितना है तीन का स्क्वायर, तो बताइए सोलह में से नौ जाएगा तो कितना बचेगा जी, सात बचेगा, रूट सात। तो यहाँ से बी का मान कितना आ गया रूट सात, तो कॉस थीटा बराबर होता है बी बटा एच, तो बी का मान रूट सात और एच का मान तो दिया हुआ है चार, यानी रूट सात बटा चार is the right answer, root सात बटा चार ऑप्शन नंबर डी में है, ठीक है। चलिए बीस नंबर प्रश्न है कि टेन साठ का मान कितना होता है बाबू, तो देखिए समझिए, बनाने का प्रयास कीजिए, ये तो यहाँ तो मान है डायरेक्ट, टेन साठ का मान आपको पता होगा रूट थ्री होता है, ऑप्शन नंबर बी। चलिए इक्कीस नंबर प्रश्न है कि निम्नलिखित में से किसका मान जीरो होता है, टेन जीरो का मान आपको पता है जीरो होता है, तो यही होगा। कॉस जीरो का मान एक होता है, ये होगा नहीं। साइन नाइन्टी का मान कितना होता है, साइन नाइन्टी, यहाँ पे देखिए आपको बोला है साइन नाइन्टी का मान भी एक होता है, ये नहीं होगा। कॉट जीरो का अपरिभाषित होता है आ, ठीक है। बाईस नंबर क्वेश्चन है किसका मान एक बटा रूट दो होता है, तो देखिए टेन पाई बाई थ्री यानी काट देना है, टेन साठ का मान कितना होता है जी, टेन साठ का मान अभी हम बताए थे कि रूट थ्री होता है, ये होगा नहीं। कॉस यहाँ एक सौ अस्सी बटा चार दीजिए, चार चार सोलह और चार पच्चीस बीस, कॉस पैंतालीस का मान एक बटा रूट दो होता है, ऑप्शन नंबर बी। चलिएगा तेईस नंबर है साइन स्क्वायर साठ यानी साइन साठ का मान कितना होता है, रूट थ्री बाई टू, इसका स्क्वायर है स्क्वायर कर देते हैं, माइनस कॉस साठ का मान कितना होता है, साइन साठ का root three by two, cos साठ का एक बटा दो, इसका स्क्वायर है तो स्क्वायर, स्क्वायर से रूट कैंसिल होगा तीन और नीचे दो का स्क्वायर चार, माइनस एक बटा दो का स्क्वायर चार, बताइए एलसीएम चार होगा, चार तीन में से एक जाएगा दो, यानी एक बटा दो is the right answer, option number D, option number D हो जाएगा सही उत्तर। चलिए चौबीस नंबर प्रश्न है कि sine square ninety minus tan square पैंतालीस का मान क्या होगा, आपको बताना है। तो देखिए साइन न, साइन नब्बे का मान कितना होता है एक, इसका स्क्वायर स्क्वायर देते माइनस टेन पैंतालीस का मान कितना होता है टेन पैंतालीस का भी मान एक होता है, साइन नब्बे का मान भी, सॉरी साइन नब्बे का सही है बाबू, साइन नब्बे का मान एक और टेन पैंतालीस का भी मान एक, एक में से एक जाएगा जीरो।